अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही डिलीशियस हेल्दी ये fish curry की रेसिपी लेके हाजिर हुए हूँ। इसमें एक ऐसा इंग्रेडिएंट्स मैं मिलाने वाली हूँ जो इससे हमारा सेहत बहुत ही अच्छा होता है। ये हमें सीजनली ज़रूर लेना चाहिए। तो बस मेरी कोशिश है आपको आसान सी रेसिपी दे सकूँ, तो मुझे सपोर्ट करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वो भी बिल्कुल फ्री में। और वीडियो पसंद करते हैं तो लाइक करें एंड शेयर करें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ fish curry बनाने के लिए सबसे पहले हमें फ़िश लेना है। तो ये हमने रेहू फ़िश लिया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम के आसपास में मैंने यहाँ पे फ़िश लिया, अच्छे से धो लिया है और इसे पूरी मछली मैंने लिया हुआ है, यानी कि मछली की मुंडी वगैरह सारा का सारा हमें लेना है। या आप चाहें तो सिर्फ फ़िश ले सकते हैं और मुंडी उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ मैरिनेशन के लिए थोड़ी सी हल्दी। तो हल्दी बहुत हाफ टी स्पून के करीब डालेंगे अच्छे से, और वन फोर टी स्पून ज़ीरा डालेंगे, वन फोर टी स्पून लाल मिर्च डालेंगे। तो थोड़े थोड़े मसाले अगर डाल के आप इस तरह से फ्राई करेंगे या मैरिनेशन के लिए रखेंगे तो इसका फ़िश का जो टेस्ट है एक अच्छा सा आ जाता है। तो ये आप काम करें। आ, सारा मसाला जो हम मछली वगैरह में डालते हैं डाल देना है। तो इसमें मैं वन फोर टी स्पून काली मिर्च भी ऐड कर रही हूँ। और डालने के बाद हमें क्या करना है, इसमें नमक ऐड कर देना है। तो नमक अपने टेस्ट अकॉर्डिंगली, तो मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून ले रही हूँ नमक। नमक अच्छे से चारों तरफ देख सकते हैं, मसाला हर तरफ से छिड़क के डालना है, क्योंकि ये मछली भीगी हुई है तो एक जगह जगह पे मसाले अगर रखेंगे तो एक सारे इक्वल में नहीं होगा, तो इस बात का ख्याल रखें। अब मैं वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो ये भी इसी तरह से हमें छिड़क के डालना है। अब हमें क्या करना है, सभी को हाथों से अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहे तो इसकी जगह थोड़ा से दही या लेमन का जूस भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। लेकिन आप बिना दही बिना लेमन का आप कैसे बनाएं तो ये मैं बता रही हूँ आपको। तो अच्छे से मिक्स कर लें। और हाँ, यदि आप मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, ताकि इसी तरह की मज़ेदार वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप इसे फ्री में इंजॉय कर सके। तो सभी मसालों को आप देख सकते हैं कि मैं अच्छे से इसे डाल दे रही हूँ। तो इस तरह से डाल दें।
क्योंकि मसाले का ये जो फ़िश का जो चारों तरफ लगाने का है, ये आप नहीं लगाएंगे तो अच्छे से ये नहीं होगा। तो इस तरह से आप कर ले देखें। और इसे मैं 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक के लिए बाकी का काम हम कर लेते हैं। तो ये है सजना। तो ये जो मुनगा, इसे मुनगा, सजना बहुत के मेमरो के नाम से भी जाना जाता है। हर जगह अलग-अलग नामों से ये जानते हैं, लेकिन इसका सीज़न सिर्फ इसी मौसम में मिलता है। तो ये, ये आप ले लें। तो मैंने यहाँ पे 5 से 6 स्टिक लिया हुआ है, लंबे लंबे से स्टिक होते हैं। तो इस तरह से कट करके मैंने इस तरह से छीलने में मुझे सुविधा होता है, तो इस तरह से मैं कट कर ली हूँ। देखिए ऊपर का जो लेयर है, ग्रीन पार्ट जो है, वो हमें इस तरह से ले लेना है। तो सभी को इसी तरह से छीलना है। मैं दूसरा भी छील के दिखा रही हूँ। ये देखिए, जब अंदर का जो हल्का सा ग्रीन पार्ट है वो दिखना चाहिए और जो डार्क ग्रीन वाले जो छिलके हैं वो अच्छे से निकाल देना है। तो सभी को इस तरह से निकाल लेना है। ये देखिए आसानी से निकल जाती है। आप जब छोटे-छोटे टुकड़े करके करेंगे ना तो ये आराम से निकल जाए। देखिए सूटी कितना सा हो गया हमारा और ये छिलके इतने से हैं। तो हमारे यहाँ इसे सूटी बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो अब दूसरी तरफ हमने एक कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल 2 से 4 चम्मच गर्म होने के लिए रख दिया है और हम फ़िश को इसे फ्राई कर लेंगे। तो एक एक करके मैं डाल दूंगी। आपकी कढ़ाई में जितनी जगह है आप चाहे तो एक बैच में आप फ्राई कर लें, लेकिन मैं इसे 2 से 3 बैच में फ्राई करूँगी। तो देखिए एक तरफ से जब थोड़ा फ्राई हो जाए, गोल्डन फ्राई, तभी हम पलट देंगे या चम्मच लगाएंगे। आप फ़ौरन चम्मच लगाएंगे तो मछली वगैरह जो है टूट सकता है, तो इस बात का ख्याल रखें। तो इस तरह से कर लेना है हमें। ये देखिए सारा हमने फ्राई कर लिया है इस तरह से और इसे हम निकाल लेते हैं। देख सकते हैं एकदम गोल्डन फ्राई होने तक हमने फ्राई कर लिया है। अब दूसरे बैच को भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। हाँ, इस बात का ख्याल रखेंगे कि सारा फ़िश हम एक ही तरह से फ्राई करेंगे, ये नहीं कि कुछ थोड़ा सा ज़्यादा डार्क फ्राई होने दिया, कुछ थोड़ा कच्चा, तो इस तरह सा नहीं करेंगे। तो बस इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। लास्ट में हम थोड़े जो मुंडी है वो डाल देंगे और जो हमने सजना छील के रखा धो के वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो दोनों को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से हम देखें इसे भी हमने फ्राई कर लिया, इसे भी एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। तो ये हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है और ये सीजनली सब्ज़ी है, तो इसे ज़रूर खाना चाहिए। हमारा बीपी, बीपी लो वगैरह, जिसका बीपी हाई है वो इसके लिए बहुत ही मुफीद होता है ये। इसके पत्ते, इसके डंठल, इसके फल, इसके फूल, सभी इसके, इसके जो ऊपर का जो छिलका का लेयर हो, बहुत सारा मेडिसिन वगैरह में भी इस्तेमाल होता है। तो ये हमें ज़रूर खाना चाहिए, अपने डाइट में ज़रूर रखना चाहिए। तो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ आलू। तो आप चाहे ये ऑप्शनल है, मैं, मैं अपने बच्चे लोग के लिए अक्सर डालती हूँ क्योंकि उन्हें बच्चे आलू भी पसंद करते हैं। तो इस तरह से मैं डाल रही हूँ। डालें, कोई बात नहीं, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। और अगर आप स्किप करना चाहें तो स्किप कर दें। तो उसी ऑयल में मैं थोड़े से और ऑयल डाल के इसमें मैं राई और मेथी वो दोनों डाल दे रही, थोड़े से चटक जाए उसके बाद हम यहाँ पे प्याज ऐड करेंगे। तो दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज एकदम बारीक चॉप कर लिया। देखिए इससे मैं चॉप करती हूँ, ये चॉपिंग का बहुत अच्छा ये काम करता है, फटाफट हमारा काम भी आसानी होता है। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन आप परचेस कर सकते हैं। दो टमाटर भी मैंने कद्दूकस करके डाला, यानी कि एकदम बारीक चॉप करके। और यहाँ पे दो चम्मच में यहाँ पे डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो बस जो टेबल स्पून होता है मैं उसी से मेज़र कर रही हूँ। दो चम्मच मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। अब वन टीस्पून मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अब हल्दी। तो टमाटर, प्याज, लहसुन वगैरह कुछ मिनट आप भून लें, उसके बाद सूखे मसाले ऐड करें। जीरे one teaspoon one teaspoon लाल मिर्च तीखी वाली मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर वो भी इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पे। तो ये मसाले जो आप परफेक्ट तरीके से मैं जो बता रही हूँ, आप उसी तरह से डालें, आपका भी परफेक्ट तरीके से कुकिंग होगा और आपका भी करी एकदम परफेक्ट तरीके से बनेगा इंशाल्लाह। तो मैं यहाँ पे half teaspoon one four teaspoon मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी कलर वाइज मैं डाल रही हूँ, आप चाहें डालें या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कलर वाइज आज मैं डाल रही हूँ। अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ नमक, ताकि ये प्याज वगैरह टमाटर जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। नमक डाल के इसे हम थोड़े से भून लेंगे। तो ये इसे हम करी बनाएंगे। तो मैं यहाँ पे वन एंड हाफ टी स्पून यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा हम तरी वाला बनाएंगे ताकि हम इसके साथ चावल वगैरह सर्व कर सकें। अब यहाँ पे मैं वन टेबल स्पून खसखस यानी पोस्तो दाना और वन टीस्पून मैं यहाँ पे सरसों दाना, ये दोनों मिक्स करके अच्छे से इसका बारीक सा पेस्ट बना लेना है। उसके बाद मसाले कुछ देर भून लेना है, उसके बाद हमें पेस्ट ऐड कर देना है। अब मैं यहाँ मसाले देख सकते हैं अच्छे से हमने भून लिया है। अब इसमें आलू और फिश ये भी डाल देंगे और जो हमने Suti रखा है यानी कि सजना, वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे और थोड़े से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी इतना ऐड करेंगे कि हमारा फ़िश, आलू और जो Suti वगैरह सब अच्छे से डीप हो जाए, यानी कि डूब जाए। उसके बाद इसे ढक देंगे और दो से चार मिनट अच्छे से हम मीडियम फ्लेम पे इसे पका लेंगे। तो देखिए कुछ देर हमने इसे पका लिया है। अब वन फोर टी स्पून में यहाँ पे डाल रही हूँ चीनी। तो इसे आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी इसे आप ज़रूर डालें और डालने के बाद दो से तीन मिनट पका लें। उसके बाद इसे ढक दें और कुछ देर रेस्ट होने के लिए रख दें। चीनी डालने से क्या होता है, इसका एक अच्छा सा जो तीखा खट्टा जो टमाटर वगैरह का जो फ्लेवर है वो इसके बैलेंस होता है और ये बहुत ही मज़े की बनती है। तो एक कोलकाता की आंटी है, वो फ़िश बना बनाती थी ना, तो इस तरह से चीनी मैंने उन्हें डालते हुए देखा था।
और उन्होंने कहा कि आप फ़िश वगैरह जब भी बनाओ तो थोड़े से चुटकी भर आप चीनी ज़रूर ऐड करो, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आई होगी। यदि रेसिपी पसंद आती है तो हमेशा की तरह लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और रेसिपी अच्छी लगती हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मुझसे जुड़े, मेरी हौसला अफजाई बढ़ाएँ ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी रेसिपी ला सकूँ। तो जल्दी से जाएं, बनाएं, खाएं, खिलाएं और बस डिनर के साथ इसे सर्व करें। तो चलती हूँ और चैनल में पहली बार हैं तो आपसे मेरी हैम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। तो चलती हूँ एक मज़ेदार रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होती हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। ALLAH HAFIZ।